हलो गाईस कैसे आप सब लोग आशा करता हूँ मैं आप सब बहुत अच्छे होंगे और उतनी ही अच्छी आपकी पढ़ाई भी चल रही होगी और सिविल सिवा परिक्षा की इस थैयारी में आपको मज़ा आने लगा होगा मैं ये भी उम्मीद करता हूँ कि आपके पास अब पाठिक्रम होगा साथी साथ आयुक द्वारा पूछे गए पिछले सालों में जो प्रेश्न पत्र आये हैं जो आयुक ने पूछे हैं वो आपके पास होंगे सिविल सिवा परिक्षा की साथ ही साथ आशा ये भी रखता हूँ मैं आपके साथ कि आपके पास स्टड़ी आईक्यू आईएस द्वारा प्रकाशित वो किताबे भी होंगी जो हिंदी में आपको चाहिए हैं और दोनों भाग होंगे उसमें और आप मेरे साथ साथ रिवीजन कर रहे होंगे साथ ही साथ मैं एक और उम्मीद रखता हूँ आपको लग सकता है कि आशार बहुत उम्मीद रख रहे हैं लेकिन वो जरूरी है आप सब भावी आईएस ओफिसर आईपिस ओफिसर से वो क्या है उम्मीद वो यह है कि आप साथ साथ क्या कर रहे होंगे रिवीजन कर रहे हो दूसरी चीज आप साथ-साथ short notes बनाते हुए चल रहे होंगे इस दोनों चीज़े बहुत जरूरी हैं हो सकता है अभी आपको इन दोनों चीज़ों की importance पता ना लगें लेकिन जैसे जैसे इस तैयारी में आप आगे निकलते जाओगे वहाँ पे आपको इन पता लगती जाएगी Study IQ IES का अगर आपको कोई भी course खरीदना है Study IQ IES का आपको कोई भी course खरीदना है तो उसमें आपको code कौँ सा यूज़ करना है जिससे आपको maximum discount मिल सके MB live code आपको use करना है MB live code जैसे ही आप use करोके तो जो भी maximum discount आपको मिलना होगा वो maximum discount आपको मिल जाएगा आज जैसा कि हमने last class में बात करी थी कि next class में हम जब भी मिलेंगे तो एक नए chapter के साथ मिलेंगे नए concept के साथ मिलेंगे हम लोग तो हम लोगों ने इससे पहले खतम करा है हमारा geomorphic process कौन सा चैप्टर हमने खतम करा है अगर आपको याद है और आप लगाता है classes ले रहे हैं तो हमने खतम किया है geomorphic processes भू अक्रितिक प्रक्त्रियां और मैं उम्मीद करता हूँ कि इसमें आपको एक तो वो चार्ट बहुत अच्छे से पता होगा अंतर जाती बलूं का और बहिर जाती बलूं का या अंतर जाती संचलन और बहिर जाती संचलनों का साती सात अंतर जाती बलो में हमने दो चीजे पड़ी थी कौन-कौन सी चीजे देखी थी एक जो बहुत धीमिगती से हो रही है और एक जो बहुत तीजी से हो रही है अचानक से हो रही है वो दोनों चीजे आपको अच्छे से पता होगी आपको ये भी पता होगा महदेश जनक, एपिरोजैनिक क्या होता है आपको ओरोजैनिसिस के बारे में भी जानकरी है आपको कमप्रेशनल फूर्स के बारे में भी जानकरी है आपको निमजन और उमजन के बारे में भी जानकरी है आपको submergence और subsist dance के बीच में भी अंतर पता है हमने अपक्षे, अपरदन और निक्षेपन के बारे में जब बात करी थी या मैं कहूँ अपक्षे, अपरदन और व्रहद संचलन की जब बात करी थी तो आपको उसके बारे में भी सारी जानकारी होनी चाहिए आखरी क्लास में हम लोगों ने व्रहद संचलन के बारे में बात करी थी मास मूवमेंट के बारे में हमने बात करी थी उसको थोड़ा सा रिवाइस करते हैं और फिर आज के चैप्टर पे हम लोग चलेंगे व्रहद संचलन या जिसको कहा जा सकता है मास मूवमेंट अच्छा व्रहत संचनल और मास मूवमेंट के बारे में जब हमने देखा था तो हमने देखा था कौन सा बल इसके लिए जिम्मिदार है सिर्फ गुरुत्वा कर्शन या मैं कहूँ ग्रैविटेशनल फोर्स ग्रैविटेशनल फोर्स के कारण अगर कोई भी डैबरी डैबरी हमने देखा था चटान के जो मलबे थे उसको हमने डैबरी कहा था कोई भी डैबरी अगर गुरुत्वा कर्शन बल के सहारे किसी ढाल से नीचे की और गिर्ना या प्रवाइथ होना शुरू हो जाता है तो उसको आप क्या कहोगे उसको आप व्रहद संचलन कहोगे, मास मूवमेंट कहोगे हमने देखा था व्रहद संचलन कितने प्रकार का होता है व्रहद संचलन या बोलू मास मूवमेंट तो हमने देखाता है तीन प्रकार से हो सकता है कौन-कौन सो था? एक जो धीमी गती से हो रहा है, उसको हमने बोला था, slow movement. एक जो काफी तेजी से हो रहा है, उसको हमने बोला था, rapid movement. और एक जो बहुत तेजी से हो रहा है, उसको हमने कहा था, land, slide. यहान तक कोई दिक्कत आपको नहीं होनी चाहिए जब हम लोगोंने slow movement की बात करी थी तो हमने बात करी थी किसकी? soil creep की किसकी बात करी थी? soil creep के बारे में हमने बात करी थी जब हमने rapid movement की बात करी थी तो हमने बात करी थी punk prava यह इसको बूला था? mud flow इसमें आपको पता है कि अगर पानी से संत्रप्त है, क्या है? पानी से संत्रप्त संत्रप्त तो आपको क्या देखने को मिलेगा? तो आपको देखने को मिलेगा पंक प्रवा क्या देखने को मिलेगा? पंक प्रवा आपको देखने को मिलेगा ये बहुत धीमे धीमे होगा कैसे होगा बहुत काफी धीमे धीमे होगा इसको आपको देखने के लिए भी काफी समय चाहिए इसको अपसर्व करने के लिए भी काफी समय आपको चाहिए तो हमारी बात हैं होगी थी slow movement को लेके, rapid movement को लेके land slide भूस कलन के बारे में हमारी बात हो गई थी जो इन दोनों के मुकाबले काफी तीजी गती से होता है और अगर ढ़ाल बहुत तीवर है और नीचे मनुष्य की बस्तियां है या कोई highway गुजर रहा है तो उसको काफी क्या पहुचा सकता ये नुकसान पहुचा सकता है ये हमारी बात है हो चुकिती मास होममेंट को लेके इसके बाद मैं आशा करता हूँ कि आपने वो table भी बहुत अच्छे से देख ली होगी जिसमें अपक्षे अपरदन और व्रह संशन के बीच में डिफरेंस आपको देखने को मिला था अब चलते हैं हमारे next topic के बारे में जिसका नाम है बो आकरतियां तथा उनका विकास हमने last class में या जब हमने पिछला वाला chapter भी देखा था तो हमने पाया था कि ये अगर स्थल मंडल है ये कौन सा मंडल है ये अगर स्थल मंडल है ये अगर लिठोस्फियर है तो क्या लिठोस्फियर एकदम सपाथ है एकदम समतल है तो आप ने देखा तो नहीं लिठोस्फियर एकदम सपाथ और एकदम समतल नहीं है बलके इस पे बहुत सारी विशमताएं आपको देखने को मिल सकती है और ये विशमताएं किसके कारण हो रही थी ये विशमताएं मुक अंतर जाती बलो के कारण उत्पन हो रही थी। कौन से बलो के कारण? अंतर जाती बलो के कारण यह मैं कहूं एंडो जैनेटिक। और इन विशमताओं को कम कौन कर रहा था तो हमने ये भी देखा था कि इन विशमताओं को कम करने का कारे कौन कर रहा है बहर जाती बल या मैं कहूँ एक्जो जैनेटिक जो बल हैं वो क्या कर रहे थे इन विशमताओं को कम करने की कोशिश कर रहे थे जब ही विश्मताओं को कम कर रहे थे तो हमने देखा था बहिर जाती बलू में हमने बात करे थी तीन चीजों के बारे में हमने बात करे थी अपक्षय जिसको हमने बोला था वैदरिंग हमने बात करे थी अपरदन जिसको हमने बोला था इरोजन हमने बात करी थी व्रहत संचलन जिसमें हमने बात करिए थी किसकी mass movement की यह चीजे हमने बात करिए थी जो विशमताव को कम करते हैं इस प्रकार की कुछ होते हैं और इन दोनों को मिलके हमने इन सब को मिलके यह हमने एक नाम दिया था, उसका नाम क्या था? अनाच्छादन, डैन्यूडेशन. जब हमने ये सारी बात करी थी तो हमने देखा था, जो अपरधन होता है। तो हमने देखा था बैहता हुआ जल नदी हो सकता है, बूमिगर जल ग्राउंड वटर हो सकता है, हिम नद हो सकता है, या और हमने देखा था पबने हो सकती हैं, तो वो सब कια थे। अपर्दन के कारक थे। ये अपर्दन के कारक, जब अपना कार्य कर रहे होते हैं, अफसादों को एक जगे से दूसरी जगे ले जा रहे होते हैं, तो आप पाएंगे कि बहुत सारी इस्थल आकरतियों को ये बनाते हुए चलते हैं, क्या बनाते हुए चलते हैं, बहुत सारी इस्थल आकरतियों का न जो अकुरतिया हैं वो कया हैं? बूबूर अकुरति, उनको क्या कहा जाता है? लेंड पे जो फॉर्म आपको देखने को मिल रहा है, उसको लेंड फॉर्म कहा जाता है. ना केवल हमको ये पढ़ना है कि भू आकरतियां क्या होती है बलकि साथ ही साथ क्या देखना है उनका विकास भी देखना है उनका इवाल्यूशन भी देखना है अब सर यहां पर इवाल्यूशन का मतलब क्या है एवाल्यूशन का मतलब आप ऐसे समझेए कि जैसे मनुश्य ज हुआ है बंदरों के या चिंपांजी के मुकाबले अगर आप अपने दिमाग का कंपेरिजन करोगे तो आप आओगे कि हम ज्यादा इंटेलिजन के मुकाबले हम ज्यादा कारे कर सकते हैं ज्यादा सोच समझ के कारे कर सकते हैं तो यही सब चीजे क्या है विकास है यही सब च लेंड़फर्म की होता है। एक विशेष्टा है जो आपको कहां देखने को मिलेगी। प्रत्वीकी सत्य Uhh पर एक एस विशेष्टा है। जो किसी भूबॉथा क्या है हिस्सा है प्रतिक भू आकरती का अपना भौतिक आकार हो सकता है क्या हो सकता है बहुतिक आकार important चीज़े बहुत इक आकार हो सकता है खुद का, खुद की प्रक्रती होती है और यह कुछ भू आक्रती प्रक्रियाओं का परिणाब होता है, भू आक्रती प्रक्रियाओं का परिणाब होता है, आपको याद होना चीए कौन से थी भू आक्रती प्रक्रियाओं, हमने देखा क्या थी? ये दोनों भू-ाक्रतिक प्रक्रियाएं थी तो इन दोनो के कारण हमने देखा था विशमताय उत्पन कौन कर रहा है अंतर जातीए बल विशमताय कम कौन कर रहा है बहर जातीए बल लेकिन आप एक event पे देखोगे एक time period पे देखोगे कि आज कौन से इस्थिति हैं तो आज की इस्थिति अगर आप देखोगे तो कुछ अंतर जाती है बल इस पे लग रहे होंगे कुछ बहिर जाती है बल इस पे लग रहे होंगे तो ये जो आपको सामने देखने को मिल रहा है ये क्या एक ये भू आकरती है इस पे दोनों प्रकार के बल कार्रे कर रहे हैं। तो इन दोनों का जो पनिणा हम है, वो क्या एक भू आकरती है। इसके बाद हमने बात करी थी, कि आधिकार जो भू आकरती होती है, वो कैसी होती है, काफी धीमी होती है। सिवाए किसके जो भूकंप से निर्मित है या मैं कहूँ जो आला मुकी से निर्मित है वो काफी तेजी से होंगी बाकि जो इतने भी भू आकरतिया होती है उनका जो प्रक्रिया होती है वो कैसी होती है धीमी होती है और जिनको दिखने में कितना कैसा समय लगता है काफी लंबा समय लगता है भूपटल के उच्चावचों का क्रम उच्चावच का क्रम क्या हो सकता है आप कहो कि जो भू आकरती है जो भूपटल पे स्थित है उनको हम कितने प्रकार से विभाजित कर सकते है तो इसी पे हम देखेंगे कि भूपटल के उच्चावचों का क्या हो सकता है अब इन्होंने क्या किया जो भूगोल वित्ता थे कौन थे जो भूगोल वित्ता जो बहुत इंटेलिएंट इंटेलिएंट लोग होते हैं कि तस्वीरे लगी रहते हैं लाइबरी डियूज में मौसारे रिसर्ट सेंटर्स में इनकी तस्वीरी लगी रहते हैं ऐसे भूगोल से हैं ? तीन वर्ग होँ हमको देखना है तो सबसे पहले देखने प्रथम शेणी के या मैं कहूँ प्रथम शेणी के फर्स ग्रेड उनको अगर हम देखे तो जो प्रथम स्टेणी के उच्चा बच्चा उसमें दो चीज़े आपको आपको देखने को मिलेंगी, कौन कौन से आपको देखने को मिलेंगी, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, पहला, महाद्वीप, क्या देखने को मिलेगा, महाद्वीप, जिसको क्या कहा जा सकता है, कौन्टी, मैंट, या मैं कहूं, आपको देखने को मिलेगा, महा, सागर जिसको कहा जाता है ओशियन तो ये जो महाद्वीप हैं और महासागर हैं इनको क्या कहा जाता है इनको कहा जाता है प्रथम शेणी के उच्चावच प्रथम शेणी के उच्चावचों के अंतरकात महाद्वीप्य क्षेत्र और महासागर ये नितल को सम्मिलित किया जाता है महाद्वीप्य क्षेत्र सागर तल से उपर अवस्थिक क्षेत्र है जबकि सागर ये नितल सागर का तल ये क्षेत्र है तो यहाँ पर आपको ये दोनों चीज़े देखने को मिलेंगे कौन कौन सा महाद्वीपिय और महासागर और महासागर का जो तल है आप देखोगे कि जो महाद्वीपिय क्षेत्र है वो सागर का जो तल है जिसको हम कहते हैं कि जो समुद्र है समुद्र का जो पानिया से उपर देखने को मिलेगा और जो सागर का नितल है जिसके हमने बात कर यह आपको प्रत्रम श्रेड़ी के उच्छावच देखने को मिलेंगे। इन्ही को क्या कहा जाता है। प्रत्रम श्रेड़ी के उच्छावच आगे बात करते हैं। दृतिय श्रेड़ी के उच्छावच जो आपको जनरली देखते हैं। क्या आपको देखते हैं। आप कही प पढ़ार आपको देखने को मिल सकते हैं मैदानror ये सब क्या है तो ये सब क्या ये हैं दृतिये श्रेणी के उच्चावच पर्वत पढ़ार मैदान तद्धा जीलो एवा महा सागरिये नितल में स्थित्थ महा-दWijk- disrespect महादWijk-स धाल गहन सागरिये मैदान मध्ध महा सागरिये कटट अंतिह सागरिये घाटिया और गड़तों को सम्मेलित किया गया है यह जो अपने बात करी है पर जो अपन ने लिखा ये को कहां पर लिखा है हमने जो महाद्वीपेस से थे हैं, इसी तरीके से हमने ऐसे देखा था कि कुछ महासागर का जो नितल है, वहापे भी आपको बड़े-बड़े मैदान देखने को मिलते हैं, उन मैदानों को क्या कहा जाएगा, गहन सागरिये म होगे, तो ये सब कै, ये सब आपको कहां देखने को मिलेंगे, महासागर के नितल में, मैं कहूं, Inside the Ocean movimento, पहले हमने बात कर रही थी कि, प्रत्रामश्रेणी के त्चावच क्या हो सकते हैं, या तो वो महद वीप आपको देखने को मिलेगा, या आपको महासागर देखने को म लेगा ये है महाध्वीप और ये है महासागर का मितल्प अब ये हैं अब इसको देखो किस परकार बाटा गया है सबसे पहले आपके पास महाध्वीप और महासागर होने चाहिए तब ही तो इस पे किसी चीज़ का निर्मान होगा अगर महाद्वीप और महासागर ही आपके पास नहीं है तो क्या किसी चीज का निर्मार्ण हो सकता है तो आपके पास कोई स्थल भूमी ही नहीं है आपके पास कोई आधार नहीं है कि कोई दूसरे उच्चा वचों का निर्मार्ण हो सके अब महाद्वी पे आपको पाहाड देखने को मिल सकते हैं, पठार देखने को मिल सकते हैं, मैदान देखने को मिल सकते हैं, यहाँ पे भी आमने देखा था, कटक आपको देखने को मिल सकते हैं, आपको ढाल देखने को मिल सकते हैं, आपको द्वीप समू देखने को मिल सकते ह है वो सब कहा बनी महा सागर पे बनी तो पहले आधार चाहिए तो जो आधार है वो क्या है प्रथम शेणी के उच्छा वच्छ है तो प्रथम शेणी के उच्छा वच्छ हो गए आपके महा सागर ये नित्तल और महाद्वीप इसके बाद इन महाद्वीप पर इन महा सागरों में जो भी उच्छा वच्छ आपको देखने को मिलेंगे वो कौन से होते हैं वो होते हैं यह दृतिय श्रेणी के उच्छा वच्छ तो सर फिर यह तीसरे कौन से होते हैं जो आज उनका पनिडाम आप देख रहे हैं वो सब क्या हैं तरती श्रीणी के उच्चावच हैं तरती श्रीणी के उच्चावचों के अंतरगत दूती श्रीणी के उच्चावचों पर निर्मित और विक्सित इस्थल आखरतियों को सम्मेनित किया जाता है इसके अंतरगत परवत ये चोटियां ये कहा है परवत पर आपको देखने को मिलेगी क्लिफ, पहाडी, बालु का स्थूप ये सब कहां देखने को मिल रहे हैं आपको ये सब आपको देखने को मिल रहे हैं जो दूतिय श्रीणी के उच्चावच हैं उन पे आपको देखने को मिलेगा ये सब चीज़ें। घाटियां, गौज, गुफाव, पुलीन, पुलीन, बीच जो होता है, आदी समिलित हैं। तो हमने देखा कि सबसे पहले क्या चाहिए, सबसे पहले आपको ऐसे बात करते हैं, कि सबसे पहले आपको महाध्वीप चाहिए, महाध्वीप पे क्या होना चाहिए, कोई परवत होना चाहिए, और परवत की क्या होगी, एक चोटी होगी, शिखर होगा, तो जो महाध्वीप है जो क्या है जो महाध्वीब है जो कॉंटिनेंट है यह किस श्रेणी का है यह आप देखोगे यह है प्रथम श्रेणी जो परवत है वो कौन से श्रेणी का उच्चावच है जो परवत यह है द्युतिये ख्रेणी और परवत का जो शिखर है जो शिखर आपको लेखने को मिल रहा है यह कौन से श्रेणी का उच्चावच है शिखर या चोटी जो है यह त्रतिये ख्रेणी का उच्चावच तो आप हमीचे यह पाऊगे कि तृतिय श्रेणी का उच्चावच बनने के लिए पहले प्रतिय श्रेणी का उच्चावच चाहिए आपको दूतिय श्रेणी का उच्चावच बनने के लिए आपको पहले प्रतिय श्रेणी के उच्चावच चाहिए तो इनका निर्माण किस प्रकार होगा, इनका निर्माण कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिलेगा, कि सबसे पहले निर्माण किसका होगा, सबसे पहले निर्माण होगा, प्रथम श्रेणी के उच्चावच होगा, इसका होगा, प्रथम श्रेणी के उच्चावच, जब प्रथम श्रेणी के उच्चावच बन के तयार हैं आपके पास, तब किनका निर्माण होगा? तब निर्माण होगा, द्वितिये श्रेणी के उच्चावच होगा, और जब द्वितिये श्रेणी के उच्चावच बन के तयार होगा या बन रहे हैं, तब इनी पे किसका निर् नहीं तो क्या दूतिर श्रीणी के उच्चावच बन सकते हैं तो आप देखोगे ये भी नहीं बन पाएंगे और अगर दूतिर श्रीणी के उच्चावच नहीं बने तो तुरतिर श्रीणी के उच्चावच बनेंगे तो क्या सर आज भी प्रतिर श्रीणी के उच्चावच का निर्माड हो रहा है इसका मतलब आज भी महादवीप और महासागरों का निर्माड हो रहा है तो आप आज भी महादवीप और महासागरों का निर्माड हो रहा है आपने कितने महादवीप और कितने महासागर पढ़ें आप देखोगे अगर न्यूज अगर आप पिछले सालों से अगर पढ़ रहे हो तो लगातार एक नए महधवीब की चर्चा होती रहते हैं जो आस्ट्रलिया और न्यूजिलैंड के पास आपको निकट देखने को मिलेगा अगर आप न्यूज पढ़ते हो तो प्लीस कमेंट सेक्शन में मुझे बताईए कि कौन से नए महधवीब की हम लोग बात करते हैं तो हमने देखा प्रत्रम शेंडी के उच्चा बच्चों का निर्माण हो रहा है कि लगातार तो हम पाएंगे कि हा लगातार क्या कर रहे हैं प्लेट मूव करती रहती है जब प्लेटों का संच्लन होता है प्लेटे मूव करती रहती है तो महाँ पे आप देखोगी कि परवटों का निर्माण हो रहा है किसी जुआला मुखी के उपर से गुजरी तो पठारों का निर्माण होगा नदिया लगाता, मैदानों का निर्माण कर रही है इसी प्रकार कटकों का निर्माण होता रहता है गौर्जिस का, क्लिफ का निर्माण होता रहता है वो सब कौन से उच्छावच हैं मूँ हैं दूतिय श्रेणी के उच्छावच तरतिय श्रेणी के उच्छावच अगर दूतिय श्रेणी के उच्छावच नहीं मान लेजिए अगर परवत ही नहीं है तो परवत का शिकर बन सकता है क्या आगे क्यों चलते हैं अब बात करते हैं ये बात करिया हमने स्थल आकरतियों के बारे में अब हमको बात करने है किसके स्थल आकरतियों के विकास के बारे में विकास मतलब उनका evolution किसके बारे में हमको बात करने है उनके evolution के बारे में अच्छा, evolution किसी भी चीज का, अगर मैं बात करूँ पहले मनुश्य की, तो मनुश्यों का भी क्या हुआ है, evolution हुआ है, आप जो पुराने मनुश्य देखोगे, तो आप आओगे कि क्या, वो सीधे खड़े नहीं हो सकते थे, वो हलके से हमेशा जुके रहते थे, उनके आप द जाता था, वो जाता ताकतवर होते थे, अब जो मनुश्य आप देखोगे, उसका दिमाग विक्सित हो चुका है, तो यह क्या हो रहा है, evolution हो रहा है, इसी प्रकार जो इस्थलाकरतियां होती है, वो भी लगातर क्या करती है, उनका अभी क्या होता है, विकास होता है, अब वो इस्थलाकरती कहां पर है, वो इस्थलाकरती किस चीज से निर्मित होई है, वो जहां पर वो इस्थलाकरती है, वहां पर किस प्रकार का मौसम है, किस प्रकार की जलवाई हो है, इन सब चीजों पर उसका विकास निर्भर करेगा, बात करते हैं, इस्थलाकरतियों के वि विकास का एक अपना इतिहास होता है, एक स्थालाकरती विकास की अनेक अवस्थाओं से गुजरती है, जैसे युवावस्था, प्रौड़ावस्था और व्रद्धावस्था, मनुष्य जो होता है, मनुष्य भी इन्हे अवस्थाओं से गुजरता है, मनुष्य पैदा होता ह शिशू, मनश्य थोड़ा बड़ा हो गया, तो युवावस्था, अब युवावस्था के बाद आप देखोगे प्रौड़ावस्था, प्रौड़ावस्था के बाद आप देखोगे वो बुज़र्ग हो गया है, वो वरद्धावस्था में पहुंच गया है, इसी प्रकार से जो इस्तला करती है, उनका भी विकास होता है, जब आप नदी एकदम पहाड से निकल रही है, आप पान लेते हैं, हम गंगा के अगर बात करते हैं, तो गंगा की बात जब आप करोगे तो आप को क्या लेकि आना पड़ेगा, गंगोत्री से, अभी हम ये मान लेते हैं, गंग उसकी ये वावस्ता है, जब उसमें बहुत सारी ताकत है, बहुत सारी एनर्जी है, बहुत सारी एनर्जी क्यों है, क्योंकि आप देख रहे हो कि गुरुत्वा कर्शन बलके कारण, वो नीचे की और आ रही है, और गुरुत्वा कर्शन जब उसको खीचेगा, अपनी वो उसकी यो वावस्ता हुई फिर आती है नदी जैसे अब गंगा की बात करें तो हरिद्वार के बाद हरिद्वार के बाद गंगा कहां पर प्रविश्च कर जाती है हम ये मानते हैं कि हरिद्वार के बाद गंगा ने प्रविश्च कर लिया अब नदी जितना पहले अपड़न कर पा रही थी जितना पहले इरोजन कर पा रही थी अब नदी उतना एरोजन नहीं कर पाएगी इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह हुआ कि अब नदी की जो ताकते उसमें कमिया चुकी है नदी अब अपने अपना जो अपरधनात्मक कार्य है वो इतना अच्छे से नहीं कर पाएगी आखरी में जब गंगा आप देखोगे कि बंगाल के असपास पहुंचती है या मैं कहों संदर्वन के से वस्था में करेगी डेल्टा का निर्मान वो अपनी व्रदा वस्था में करेगी जब उसके पास ताकत नहीं है उसके पास इतनी भी ताकत नहीं है कि जो अपने साथ वो अफसाद लेके आईए जो अपने साथ वो सैडिमेंट्स लेके आईए कि उनको और आगे तक वो ल इस्तलाकरती है, वापे तीन अवस्था हैं आपको देखने को मिली कौन कौन सी, आपको देखने को मिली युवा वस्था, आपको देखने को मिली प्रौडा वस्था, आपको देखने को मिली व्रद्दा अवस्था, तो तीनों कार्व में आप क्या देख रहे हो की, नदी का क करेजी अंतुर जातिये बल औद्वारा भुul आकरती का प्रारंबिक विकास होता हैं सबसे पहले है तो आमने देखा था जिसे पहाड़ है पहाड का निर्मण कैसे हुआ या परवद्व का निर्मण कैसे हुआ या पठार का निर्माड कैसे हुआ उसके बीचे कौन से बल जिम्मेदार है तो आपने देखा अंतर जाती बल उसके बीचे जिम्मेदार है लेकिन आज आप देखोगे प्राइद वीपे पठार जो है या मैं बात करूँ जो अरावली परवत है क्या आज उस पे सिर्फ अंतर जाती बल लग रहे हैं तो आप आओगे नहीं हैं अंतर जाती बल कम हो गए हैं अब ज्यादा प्रभावशाली कौन से हो गए हैं बहिर जाती बल हो गए हैं तो अंतर जाती बल क्या करते हैं उनका प्रारंबिक विकास करते हैं उसके बात क्या होता है आकरतियों के न फायू है जो climate है क्लाइएट भी क्या करता है उसको उसको उस पर बहे काफी सारी चीजे depend करेंगे कि जो इस्थन आकरती करेंगी कि जो आकरती है उसमें ऑन जैनेटिक क्लासिफिकेशन, लैंड फॉर्म का अगर जैनेटिक क्लासिफिकेशन करना है, जैनेटिक मतलब वो किसे निर्मित हो रहा है, तो जब हम जैनेटिक क्लासिफिकेशन की बात करेंगे तो आप आएंगे कि बहुत सारे भागों में उसको विभाजित किया जा सकता है, तो यह वर्गी करन भू आकरतियों के निर्मान के लिए उत्तरदाई विशिस्ट भू आकरतिक प्रक्रियां के आधार पर किया जा सकता है यह विशिस्ट भू आकरतिक प्रक्रियां क्या होंगी यह जिससे निर्मित हो रही है अब आप देखोगे कि जो मैदान है मैदान को कौन निर्मान करता है हमने बच्पन से पढ़ाए कि गंगा, यमुना, सरस्वती ये तीन नदियां थी ये तीन नदियों ने क्या किया और अधर पंजाब वाला जो मैदान आप देखोगे अधर जो असम मैदान आप देखोगे तो हमेशा ये पढ़ते है कि मैदानों जो निर्मान होता है वो कौन करता है नदियां करती है ंदियां क्या कर रही है तो मैदान की जननी कौन हुई नदी हुई तो इस प्रकार हमने देखा कि मैदान का एक स्थलाकरती है उसका अगर जननिक वर्गी करण करोगे तो वो कहाँ पाएगा वो किसी नदी से रिलेटेड होगा किसी नदी से सम्मंदित होगा तो इसी आधार पे आमने क्या किया बहुत सारे जननिक वर्गी करण किया उसके जैनेटिक क्लासिफिकेशन किया सबसे पहला आप देखोगे नदी इस्थलाकरती है या मैं कहूँ ऐसी इस्थलाकरती जो नदी से बनी है या मैं कहूँ ऐसी इस्थलाकरती जो बहते हुए पानी से बहते हुए जल से निर्मित हुई है आप उसको क्या कहोगे नदी इस्थलाकरती है और इसको अंग्रेजी में कहा जाता है fluvial landform क्या कहा जाता है इसको कहा जाता है fluvial ये नाम थोड़ा सा अलग हो सकता है आपको लगे लेकिन आपको नाम ये भी पता होना अच्छी है fluvial landform अब देखो अगर नाम पर जाओगे ना तो बहुत आसानी से समझ जाओगे fluvial जो शब्द है वो कही ना कही आपको इसमें flow देखेगा क्या देखेगा flow flow का मतलब क्या होता है flow का मतलब क्या होता है बहना flow का मतलब क्या होता है बहना नदी क्या है नदी बहता हुआ जली तरसी को आप नदी कहते हो तो बैते हुए जल से जो इस्थल आकरतिया निर्मित हो रही है या water जो flow लगाहदार कर रहा है उससे जो इस्थल आकरतिया जो landform develop हो रहा है उनको आप क्या काओगे उनको आप काओगे floorveal landform या उन्हे को हम कऊओगे नदिये इस्थल आकरतिया इसके बाद हम पढ़ेंगे जलोड इस्थलाकरतिया, एलूवियल लैंड फॉर्म आप इसमें देखोगी कि गंगा का मैदान जो है यह मानते हैं कि काफी जादा उपजा हुए जलोड मिट्टी हमाँ पर मिलती है एलूवियल सॉयल उसके मिलती है उत्रप्रदेश, बिहार में आपको किस परकार के मिट्टी देखने को मिलेगी आपको जलोड मिट्टी देखने को मिलेगी एलूवियल सॉयल देखने को मिलेगी कास्ट इस्थलाकरतियां जिसको कास्ट लैंड फॉर्म कहा जाता है कास्ट लेंड फॉर्म क्या होता है हमने बात कर रहे थे हम लोग जब भूमे का जल्की तो मैंने बताया था कि जब पानी रिस रिस के नीचे के और जाना शुरू होता है और नीचे माल लीजिए कि उसको किसकी चट्टान मिल गए चूने पत्थर की कोई चट्टान उसको देखने को मिल गी तो क्या होगा चूने पत्थर की चट्टान पर लगाता है अगर पानी गिरेगा तो धीमे धीमे उसमें घुलना शुरू हो जाएगी और आप आओगे कि धर्दी के नीचे मनुश्य ने कुछ भी विक्सित नहीं किया धर्दी के नीचे आप आओगे कि सिर्फ पानी किस के साथ गुला चूने पत्थर की चट्टान के साथ गुला और नीचे उसमें बहुत सारी सुरंगों का निर्मान कर दिया बहुत सारी गुफाओं का निर्मान कर दिया, बहुत सारी इस्थलाकरतियों का निर्मान कर दिया, तो वो इस्थलाकरतिया क्या कहलाती है, कास्ट इस्थलाकरती, हम ये पढ़ेंगे, हम नदी इस्थलाकरती पढ़ेंगे, वायूड इस्थलाकरती, एोलियन लैंडफॉर्म, इसकी भी spelling अलगे हैं, देखो नदी इस्तलाकरती इसको कहा जाता है fluvial landform, English में इसको fluvial कहा जाता है caste को caste ही हम लोग कहते है वायूड, जो वायू से निर्मित हो रही है उनको क्या कहा जाता है, उनको कहा जाता है Aeolian उनको क्या कहा जाता है, Aeolian Aeolian वो इस्तलाकरती जो किस से निर्मित हुई है, जो वायू से निर्मित हुई है अब आप कह सकते हैं, वायू से कैसे को इस्तलाकरती निर्मित हो सकते है तो हमने देखा था, अपरदन का एक कारक क्या है, वायू भी है, तो वायू जब लगातार किसी इस्थान पे जब बहेगी तो वहाँ पे जो शेले हैं उनका क्या करेगी अपरदन करेगी अपरदन करेगी और अपने साथ क्या ले जाएगी अफसात ले जाएगी अफसात जब अपने साथ ले जाएगी जब उसकी गती कम होगी तो क्या करेगी उनका निक्षेपन करेगी तो अपरदन से और निक्षेपन से वायू भी क्या करती है स्थलाकरतियों का निर्मान करती है जैसे हमने बालत कर रही थी कि जो रेत के टीले होते हैं आप अगर जैसलमेर की तरफ जाओगे जोदपुर के तरफ जाओगे या चूरू सीकर ये राजिस्तान के जो जिले हैं इस तरफ जब आप जाओगे तो आप आओगे कि महाँपे क्या मिलेंगे आपको रेत के टीले देखने को मिलेंगे और जिसमें एक प्रमुक रेत का टीला देखने को मिलता है, इसको बर्खान कहा जाता है, या रेत की टीलों के भी अलगला आकरती होती है, हम देखेंगे एक चंदरमा की आकार का रेत का टीला देखने को मिलेगा, एक सीप की आकार का रेत का टीला देखने को मिलेगा, तो वो सेerdधा ये हूथ है कि जब हम k succeeding में आते हैं या college जब हम pass कर लेते हैं था हमको ऐसा रखता है कि हमें हमें जो घूआ जाना चाये घूआ मैं क्यों जाना है तो पूछाई जाना है तो जो कि बीच देखने याना है, बीचिस जो होते हैं, पुलिन जो होते हैं, उनको दिखने जाना है। तो ऐसी स्थलाकरती जो तट पे निर्मित हो रही है उनको आप क्या कहोगे Coastal Landform कहोगे हिम नदिये स्थलाकरती हैं यह मैं कहूँ Glacial Landform Glacial Landform किसे बनेंगे आपको नाम बता रहा है Glacierों से जो निर्मित होगा उनको आप क्या कहोगे Glaciated Landform इसमें एक बहुत अच्छा उदारन है कि एक टोकरी का निर्माण होता है अंडर की टोकरी का निर्माण होता है जब Glacier आगे की और चलता है तो चटानों को हमने क्या करता है हमने देखा था प्लक करता हुआ चलता है प्लकिंग जिसको हम कहते हैं तो इस प्लकिंग करता हुआ चलता है तो एक अलग इस्थलाकरती का निर्माण हो जाता है ऐसी इस्थलाकरती जो हिमनदो द्वारा बनी है जो Glacier द्वारा बनी है उनको आप क्या कहोगे हिमनदी इस्थलाकरती है या Glacial Landforms और ऐसी इस्थलाकरती जो किसी, किसके कारण जील के कारण बनी है उसको आप कहोगे Lacostrine Landform लेक से जिसका निर्माड हुआ है हिंदी में जील कहते हैं अंग्रेजी में उसको लेक कहते हैं जो लेक से जिन इस्थल आकरतियों का निर्माड हुआ है उनको हम लोग कहते हैं, लैकोस्ट्राइन लैंडफोर्म, उसको कहा जाता है, सरुवरी इस्थल आकरतिया, हमारे लिए जो काफी महत्वपूर्ण हैं, जान से यूपियसे ने प्रश्न पूछे हैं, वो नदी इस्थल आकरतियों से प्रश्न पूछा गया है, कास्ट जो इस्थल आकरतियां से सवाल पूछे जा सकते हैं, तो ये कुछ आपके लिए महत्वपूर्ण हैं, बाकि हम जो टच करते हुए सब को चलेंगे, लेकिन जो इंपॉर्टेंट हैं, उनमें हम लोग थोड़ा ज्यादा समय व्यतीत करेंगे, तो नदी इस्थल आकरतियां, जिनको कहा जाता है, फ्लूवियल लेंड फॉर्म, जलोड इस्थल आकरतियां, एलूवियल लेंड फॉर्म, कास्ट इस्थल आकरतियां, कास्ट लेंड फॉर्म, वायोड इस्थल आकरतियां, एउलियन लेंड फॉर्म, इसके बाद तटी इस्थल आकरतियां, जिसको हमने क अब सबसे पहले जो सबसे पहले लिखा हुआ है उसके बारे में बात करते हैं नदी इस्थल आकरतियां तो नदी इस्थल आकरती पढ़ने से पहले आपको नदी के बारे में पता होना चाहिए कि भाई नदी हूती क्या है किस को हम नदी कहेंगे नदी द्वारा क्या-क्या व इंटर्वियू में, आपसे इंटर्वियू में सवाल पूछ लिया कि नदी क्या होती है, नदी की परीभाशा बताईए, पूछा जा सकता है सवाल, आपने पढ़े ये बहुत सारी नदीयों के बारे में हम लोग पढ़ते हैं, तो नदी की क्या परीभाशा हो सकती है, आप पूछे जा सकते हैं और हमने बच्पन से पढ़ा है नदी के बारे में और हमारे देश में हमारे देश में आप देखोगे कि जो जनसंख्या है जनसंख्या का जो घनत्व है वो भी नदी पे निर्भर करता है गंगा नदी के किनारे किनारे जितने भी आपको राज्य देखने को मिलेंगे आप देखोगे कि वहाँ पे जनसंग का गनत बहुत अधिक देखने को मिलेगा क्यों है ऐसा क्योंकि महाँ से गंगा नदी गुजर रही है गंगा नदी गुजर रही है तो क्या हुआ गंगा नदी जब गुजरती है तो आपने सा जलोड मिट्टी लेके आती है जलोड मिट्टी से क्या होता है उपजाओ होती है वो उपजाओ जब वो मिट्टी होती है तो वहाँ पे किसी भी किसी भी फसल को उगाना बहुत आसान हो जाता है तो वहाँ पे मनुष्य जादा ब परिभाशा क्या हो सकती है तो आज सोचते हैं मिलकी कि नदी की क्या परिभाशा हो सकती है आप सब लोग कमेंट सेक्षर में मुझे बताएं कि नदी की क्या परिभाशा हो सकती है तो जोग्राफी में अगर नदी की परिभाशा मैं देखूं तो जोग्राफी में नदी की पर जाता है और नदी का जो शीर्ष है इसे नदी का शीर्ष है हैडवाटर्स के नाम से भी जाना जाता है और वहे बिंदु जहां किसी अन्य बड़े जल निकाए जैसे बड़ी जीलिया समुद्रिया महासागर में प्रवेश करता है नदी का क्या कहलाता है मुहाना कहलाता है तो इसको अगर देखना हो तो हम ऐसे देख सकते हैं कि माल लिजिए ये हिमाल है कि कुछ श्रंकला है अभी हमको नहीं पता कौन सी श्रंकला है जब हम लोग गंगा के वारे में पढ़ेंगे तब मैं आपको बहुत अच्छे से बताऊगा कौन सी श्रंकला है अभी हम समझ लेते ह यहां पर एक गंगुत्री राम के स्थान है हमनद है वहां पर और वहां से क्या निकल रही है यह क्या हुआ गंगा नदी यहां से निकली तो गंगा नदी जिस क्षेत्र से निकली इसको नदे का क्या कहा जाएगा इसको नदी का कहा जाएगा उद्गम क्षेत्र क्या कहा जाएगा नदी का उद्गम क्षेत्र और यहाँ पे जो शिर्वाती पानी जो बहेगा यहाँ पे इसको कहा जाता है head water क्या कहा जाता है head water इसे नदी का शीर्षय head waters के नाम से जाना जाता है क्यों कहिंगे इसको head waters हम लोग क्या मान रहे हैं, हम लोग ये मान रहे हैं कि नदी यहां से शुरू ही, आप कहां से शुरू हो रहे हैं, मैं जैसे मेरी बात करूँ तो मैं यहां से शुरू हो रहा हूं, और शुरू होते होते हो, मेरे पैर पे जाके मैं खतम हो जा रहा हूं, तो यहां से शुरू हो हो कि जो गंगा है वो कहां पर जाके समात होती है तो आपको पता होना चाहिए बंगाल की खाड़ी में जाके गर जाती है तो जब ये बंगाल की खाड़ी में जाके गिरी तो ये मानले जी है यहां पर जाके ऐसे पकार गिर गई और यहाँ पर क्या है बंगाल की खाड़ी है बहुत सारा पानी है बहुत है तो बंगाल की खाड़ी में जब गिर गई तो इस वाले क्षेत्र को आप इसका क्या का होगे मुहाना का होगे और वो क्षेत्र जहांपे नदी किसी बड़ी नदी से मिल जाए बड़ी नदी से कैसे मिल सकती है आप ऐसे समझे यमूना नदी यमूना नदी प्रयाग राज में कौन से नदी से मिल रही है तो आप देखोगी जो यमूना नदी थी वो प्रयाग राज में गंगा से मिल रही है ये माल लेते हैं यमुना है और ये माल लेते हैं गंगा है तो यमुना नदी प्रयाग राजमे किसे मिल रही है गंगा से मिल रही है और यमुना के मुकामले गंगा बड़ी नदी है तो यमुना का मुहाना ये हो जाएगा और अगर यमनोत्री पर अपन लोग चलें किस कहां चलें यमनोत्री दो धामों की यात्रा मैंने आपको करवा दिये गंगोत्री की और यमनोत्री की तो यमनोत्री पर जब आप चलोगे तो ये वाला जो ख्षेतर है ये उद्गम ख्षेतर है किसके लिए यमना के लिए फैट वाटर्स के नाम से आप उसको जानो गे तरहां तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए आपको आगे क्यों चलते हैं बहुत नदी में क्या होता है नदी में बहुत सारी और नदीयां भी आके मिलती हैं जैसे गंगा में हम बात करें तो गंगा में आप देखोगे यमुना आके मिल रही है अच्छा यमुना में भी कोई नदी आके मिलती होगी जैसे यमुना में आप देखोगे कि तरप्रदेश में इटावा के आसपास जो चंबर नदी है वो आके मिलती है तो ये क्या है इनकी साहयक नदी हैं तो जो साहयक नदी होती है इसको क्या का जाता है इसको क्या का जाता है Tributory क्या का जाता है साहयक नदी को क्या का जाता है Tributory कैसी होती है Tributory ऐसे समझे है बाल लेते हैं ये कौन सी नदी थी ये है चबल नदी यहां से बेहते हुए आ रही थी यह मालत है यमुना नदी थी और यहां पर कौँ से नदी बेह रही थी गंगा नदी बेह रही थी तो चंबल नदी आप देख रही हूँ किसमें मिल रही है यमुना में मिल रही है और यमुना किसमें जाके मिल रही है गंगा में जाके मिल रही है तो गंगा की सायक नदी कौँ से है यमुना यमुना की सायक नदी कौँ से है चंबल है लेकिन यहां पर आपको एक नदी तंत्र देखने को मिल रहा है क्या देखने को मिल रहा है तंत्र देखने को मिल रहा है इसको क्या कहा जाता है इसको नदी तंत्र कहा जाता है मुख्य नदी और उसकी सहयक नदियों द्वारा गठित एकी क्रत प्रणाली को क्या कहा जाता है नदी तंत्र कहते हैं तो हम लोग जब पढ़ीगे गंगा के बा प्रयाग राज में हम लोग ये मानते हैं, हिंदू माइथोलोजी में माना जाता है कि तीन नदिया मिलती है, प्रमुक नदिया, गंगा, यमुना और सरस्वती, अब सरस्वती तो विलुप्त हो चुकी है, लेकिन हम पढ़ेंगे उसके बारे में अभी कि सरस्वती के साथ क्य क्या हुआ, गंगा और यमुना मिलती है, तो वो क्या है, संगम, क्षित्र, प्रयाग राज है वहाँ पे, उधारन के लिए यमुना नदी गंगा की सायक नदी है, प्रयाग राज के त्रिमीनी संगम में यमुना नदी गंगा से मिलती है, इसके बाद हम बात करें कि वह शा रखा नदी में कई बार क्या होता है माल लेजे यह गंगा नदी यह कौन से नदी है गंगा नदी अब गंगा नदी में हमने देखा कि कुछ नदियां गंगा नदी में आके मिल रही हैं और जो नदी गंगा नदी में आके मिल रही है गंगा का प्रभा माल लेते हैं इस प्रक प्रमुक नदी मान लेते हैं उसकी यमन आके मिल दें, रंगा में हैं मिल दें, यगा में मिल दें हैं लेकिन कई बार ऐसा होगा कि नदी की जो प्रमुक शाकः है उसे एक शाकः अलग निकल जाएगी इस प्रकार. इस प्रकार अगर कोई शाखा निकलती है तो इसको तो हमने क्या कहता है इसको तो हमने कहता है ट्रिब्यूटरी उसकी सहायक नदी इसको कहा जाता है डिस्ट्री ब्यूटरी क्या कहा जाता है डिस्ट्री ब्यूटरी इसको कहोगे आप डिस्ट्री ब्यूटरी या इसको नदी में कहा जाता है वित्रिका, वित्रिका, तो क्या गंगा के पास कोई वित्रिका है, तो आप पाओगे जो हुगली नदी है, जो हुगली नदी है, वो क्या है, गंगा की नदी की वित्रिका है, तो इसको मैं यहां पर लिख सकता हूँ, कि यह जो है, यहां पर कौन सी वो उसकी सहायक नदी है कौँसे नदी है सहाय या उसको क्या कहा जाता है उसको कहा जाता है ट्रिब्यूटरी है क्यान तक कोई डाउट आपको नहीं होना चाहिए उसके बाद हम बात करें कि अपवा दुरूनी या ड्रेनेज बेसिन अब देखो यहाँ पर नाम से पता लग रहा है किसकी बात हो रही है बेसिन की बात हो रही है आपने एक और बेसिन का नाम सुना है आप सबके घरों में होगा कौँसा बेसिन वाश बेसिन क्या होगा वाश बेसिन होगा और वाश बेसिन के अगर आकरते आप देखोगे यह होता है वाश बेसिन आप कहीं पे भी पानी गिराओ चाहिए आपने पानी यहां गिराया आपने यहां गिराया आपने यहां गिराया आप वाश बेसिन में कहीं पे भी पानी गिराओ अल्टीमेटली वो पानी कहा जाएगा इस जो नीचे पाइप लग रहा हुगा जिसको ड्रीन कहा जाता है उस ड्रीन प्राइब के थू वो पानी कहा चला जाता है नाली में चला जाता है तो इस क्षेत्र में अगर कहीं पे भी पानी गर रहा है तो वो पानी कहा चला जाएगा ड्रीन में चला जाएगा इसी प्रकार क्या होता है यह ड्रीनेज बेसिन होता है यह तंत्र की मतलब इसको ऐसे समझे लीजे ये ड्रेनेज बेसिंग आप कैसे डिफाइन करोगे ऐसा क्षेतर है यहां पर कहीं पर भी क्या हो रही है वर्षा हो तो उसका सारा पानी अगर इस मुख्य नदी में आके मिल रहा है तो यह पूरा जो एरिया है यह उस नदी का क्या है उस नदी का ड्रेनेज बेसिंग का होगे नदी तंत्र की इस थानिक एकाई है इसमें नदी अर्भूमी की सत्य दोनु शामिल है यहां पर हो सेकह कि कुछ और नदी भी हूं जैसे गंगा यहमुना माली जिए चम्बल में पानी आया तो चम्ल का पानी का आएगा यहमुना म तो इस प्रकार ये गंगा नदी का क्या हुआ? अब वहाँ द्रूरि हुआ, इसका ट्रेनिंग बेसिन हुआ. इसे किस दूसरे नाम से जाना जा सकता है? जल ग्रैंड, क्षेत्रिया इसका कैचमेंट एरिया के नाम से भी इसको जाना जा सकता है. इसके बाद अगर हम बात करें नदियां दो प्रकार की होती हैं मुख्ये थे नदियां किसने प्रकार की होती हैं दो प्रकार के नदियां होती है एक नदियां होती है बारा मासी जिसको का जाता है पेरेनियल और दूसरी नदियां होती है मौसी में जिसको का जाता है इंटर मी नाम से पता लग रहा है बारा मासी नदी वो नदी जो बारा महीने बहती हो उसको क्या कहोगे पेरेनीनियल कहोगे या बारा मासी कहोगे और वो नदी जो सिर्फ मानसून की वर्षा पे डिपेंड कर रही है भारत में मानसून आता है मानसून की समया पे आप देखोगे कि किसी विशेश मौसम में जब बहेंगे तो उन नदियों को आपके कौन से नदि कोगे मौसमी नदि कोगे इंटर मीटेंट नदि कोगे तो हम ये मानते हैं कि जो हिमाले से निकलती है नदिया वो सब कैसी आपको देखने को मिलेंगी बारह मासी देखने को मिलेंगी क्यों होती कि मौसम में ही वो नदिया बहेंगी बाखी किसी मौसम में आप देखो कि कि वो नदिया नहीं बहती हैं तो इस प्रकार हमने नदियों को क्या कहा दो भागों में विभाजित किया अब नदियां बहती हैं नदियों का क्या होता है अपवहा तंत्र होता है तो नदी का जो अपवहा तंत्र है कि नदी किस प्रकार बह सकती है उस अपवहा तंत्र को types of drainage system या अपवहा तंत्र के कितने प्रकार होते हैं दो प्रकार होते हैं अब दो प्रकार कौन से होते हैं ? वो होते हैं करमवर्ति उसको कहा जाता है सिक्वेंट और इन्सीक्वेंट या अकरमवर्ति अब क्या होता है करमवर्ति और क्या होता है अकरमवर्ति » Evolution ये चीज़ और समझ लेते हैं हम लोग ऐसी नदियां जो किसका अनुवरत करें जो वहाँ पे भूमी का धाल है जो भूमी का जो लैंड का स्लोप है अगर स्लोप के अकॉर्डिंग उस धाल के अनुरूप अगर नदियां बहेंगी तो उसको आप कहोगे क्रमवरती और अगर नदियां उस धाल के विपरीत बहेंगी या ढाल के अनुकुल नहीं बहेंगी तो आप उसको कोई से नदी कहोगे अक्रमवर्ती नदी कहोगे अभी कैसे हो सकता है तो इसको ऐसे समझें हम लोग भारत को अगर देखा जाए तो भारत आपको कुछ इस प्रकार देखने को मिलेगा यह आपकी हमाले की श्रेणिया आपको देखने को मिलेगी यहाँ पर आपको मैदान देखने को मिलेगा मैदान के बाद आपको यहाँ पर पठार देखने को मिलेगा ठीक है आपके तक्टी मैदान आपको देखने को मिलेगी यह भारत है अब माल लेते हैं कोई नदी इस वाली श्रेणी से निकलना शुरू ही और नदी जब निकल रही है तो वो इस प्रकार बह रही है इस प्रकार नीचे बह रही है तो क्या ये ढाल के अनरूप बह रही है तो हम कहेंगे कि यहाँ ढाल भी इसी और है और ये नदी भी इसी और बह रही है तो जब ढ़ाल के अनरूप बह रही है तो इस नदी को आप करम वड़ती नदी कहोगे इसको सिक्वेंट रिवर कहोगे अब माल लेते हैं कोई नदी इस ढ़ाल के विपरीद या इस ढ़ाल के अनुकुल ना बहके कोई नदी ऐसे बहना शुरूर है क्योंकि ये पाड़ पूरा होगा परवस्ट रंकला है पूरी होगी तो इस ढाल के अनिरूप ना बहके इसके विपरीत दिशा में वो बहने लग जाएं तो आप उनको क्या कहोगे जैसे आप ये भी देखोगे जो पठार वाला क्षेतर है वो इस तरफ से थोड़ा उठा हुआ है इस तरफ आपको देखने को मिलेगा अब इस पठार पे कोई नदी अगर बह रही है और वो नदी अगर इस प्रकार अब ये पठार जो है ये थ्रीडी फिकर में आप देखो तो ये पठार आपको इस प्रकार देखाई देगा अगर इस तरफ भेरी है तो ठीक है अब इसके विपरीद या इसके ढाल के अनुरूप ना बायके नदी इस प्रकार बहना शुरू कर दे इसको आप क्या कहोगे इसको आप कहोगे आकरम वर्ती तो ड्रेने सिस्टम कितने टाइप के होते हैं दो टाइप के होते हैं अपवात अंत्र करम वर्ती और अकरम वर्ती सीक्वेंट और इन सीक्वेंट तो यहां तक मैं उम्मेद करता हूँ कि आपको चीजने समझ में आई होंगी कि अपवात अंत्र क्या होता है नदी क्या होती है नदी की परिभाषा क्या होती है नदी को लेके जो छूटे छूटे शब्द हम लोग आके प्रयोग करने वाले हैं वो सब क्या होता है इस्तलाकरतिया क्या होती है और उनका विकास कैसे कैसे होसता है तो आज के लिए मेरे इसाब से इतना काफी है हम लोग next class में इसी slide से शुरू करेंगे types of drainage system उसमें हम पढ़ने की कुशिश करेंगे आगे कि क्रम वर्ती के कौन-कौन से भाग होते हैं जो class की PDF है आपको पता है काम मिल जाएगी मुकुल भारतवाज चॉग्राफी नाम से जो टेलीग्राम चैनल है वहाँ पर आपको क्या मिलेगी class की PDF देखने को मिल जाएगी कौन सा चैनल है यह चैनल है मुकुल भारतवाज जोग्राफी के नाम से यहाँ पर आपको टेलीग्राम पर PDF मिल जाएगी और बात ध्यान रखें कि study IQ का अगर आपको कोई भी course खरेदना है तो आपको कौन सा code यूज करना है code MB live कौन सा code यूज करना है code MB live जिस से आपको क्या मिल सके maximum discount मिल सके तो मिलते हैं कल इसी समय drainage system के types को लेके अपवात अंत्र के प्रकारों को लेके तब तक आपको क्या करना है अपना ध्यान रखना है स्वस्ति रहना है साथी साथ चीजों को revise करते हुए चलना है नोट्स बनाते हुए चलना है और चैनल को session को like करना है चैनल को subscribe करना है session को share कर देना है साथी साथ जो next session हैगा उसको भी आपको क्या करते हुए चलना है share करते हुए चलना है तो मिलते हैं कल तब तक अपना ध्यान रखिए जैहिन जैभार हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें Study IQ IAS Hindi